अभी हम यहां कित्वाण में आये है और यहां काफी दूफ है सुबह से कुछ खाया नहीं है इसने साप पगड़ा था लेकिन भाग गया वह अभी हमें आगे ब्रीज भी क्रॉस करना है तो देखते हैं क्या होता है लेट से ट्यूंड अब देख सकते हैं यहां पर कपड़ा गिरा है इससे यह पता चलता है कि 100 साल तक यहां पर कोई भी नहीं आया है इन जाडियों में जंगली जानवर रहने के चांचित वेसे है इसलिए हमें हमेशे सतर प्रेनाथी है और जहां कि आना चाहे है वरना हमारे बास से वह हमें पहचान लेंगे कि कोई नहीं है जिसको आप देख रहे हैं इसको तबीक सुदाने चाहिए इसमें यह जही लप होता है कि आप एक बोटल गीरी है लेकिन उसमें पानी बजरास अभी नहीं है काफी ठकान हो चुके और दो दिन से हमने कुछ खाया भी नहीं देखते कुछ मिलना के इस Refust हमें आगे बढ़ना है और अपनी मंजिल तक पहुंचना है कि यह चेटान काफी फिसलन बरी है लेकिन हमें पार तो करनी है कि यह हमारे साथ सलीम आच चुके है हमारे जर्नी में जुड़ चुके इस बार अब हम पानी तक पहुंच गए है चाहिद आगे कर रस्ता बहां से है यह पानी पी सकते हैं और हाथ में प्यास लगी है दो दिन से उसने पानी नहीं पिया था आज जाके उसकी प्यास हुची है हमारा एक साथी अभी बहुत ही खुश नजर आ रहा है दो दिन के बाद आज प हम पिसलन दी अभी हमें आगे लाए तो चलते हैं पानी का बहाव काफी तेज है जानी कि इसमें मगर मश लाने के ताल सिस दिल्कुल भी नहीं तो आप इसे आराम से पार कर सबते है और वो जो मेरा दूसरा सती है उसके बूट में पाणी से लागाया है उसलिए वो तकलीत में थोड़ा अभी हम कुछी देर में हमारे गाईडी तक पौशने वाले अभी तक दिकाई है वीडियो करें लें चालो है रहे कापी थकान हो चुकिये दो दिन से कुछ नहीं खाया है हमने आए यह पूरी तरह गिला हो चुकिति ऑए यह क्या नहीं ले रहे अब यां अब यह अगरी मंदिल है अभी जाके गाड़ी भी बेट ने शुब दो यह अगरी ब्रीज है आप जो देख रहे हैं आगे हमार 14 पार करके आए अब ही यह पेने लाइक पानी मिल चुका है भी झाओ जेख लाओ सोड़ी ब्रीज है तो यह पाइक अज़गी जाओरी जाओाव